अपने आसपास तरह तरह की खबरे देखने और सुनने को मिलती है इन में से कुछ खबरे ऐसी होती है जिन को देखकर हमें उन पर जल्दी से यकीन नहीं हो पाता वहीं कुछ खबरे ऐसी होती है जिन पर हमें जल्दी से यकीन हो जाता है आज हम आपको असम से एक ऐसी खबर के बारे में बताने जा रहे हैं जो बेहत हैरान कर देने वाली है इस खबर के बारे में जिसमें भी सुना उसको भी यकीन नहीं हुआ तो चलिए आप भी जान और शेयर करना ना भूलेगा गाइस असम के तिन सुक्या में बना हुआ स्टेट बैंक ओफ इंडिया का एक एटियम खड़ाब पड़ा हुआ था खड़ाब एटियम की लोगों ने कई बार शिकायत भी की लेकिन कुछ तिनों तक उनकी कोई सुनवाई नहीं हुई जब करमचारी एटियम ठीक करने पहुचे तो उन्हें एटियम मशीन में कुछ ऐसा दिखा जिसको देखकर उनके पैरो तले जमीन खिसक गई दरासा जब एटियम मशीन को ठीक करने करमचारी पहुचे और उन्होंने एटियम मशीन को खोला तो उन्होंने देखा कि मशीन के अंदर जितने भी नोते उन्हें चुहों ने कुतर दिये हैं मशीन में मौजूद नोतों की कीमत 10-20 हजार नहीं बनकी लाखों के आसपास थी नोतों के ऐसी दशा देखकर वहां मौजूद करमचारियों ने अपना माथा पकड लिया चुहों ने नोत कुतरने से एसपाई को भारी नुकसान हुआ इस बारे में एसपाई के अधिकारी ने बताए कितिन सुक्या के लैपुली में बना हुआ एसपाई का एक शिकायत की और फिर कंपनी ने एटियम को ठीक करने के लिए करमचारी को भेजा वहीं एसपाई के अधिकारी ने ये भी बताए कि एटियम में मौजूद 12,38,000 रुपे नोट चुहों ने कुतर दिये और सिर्फ 17,000 रुपे ही बच पाए है जिसीं Global Business Solutions ने इस एटियम में 29,000 रुपे डाले दे उसकी अगले ही तिन से एटियम ने काम करना बंद कर दिया था एटियम की खबर होने की शिकायत हमें मिलती रही इस घटना की जाच करने के लिए बैंक ने FIRP दर्च करवाई है वहीं कुछ लोगों का मानना है कि ये घटना एक सोची समझी साजिश है लोगों कुशक इसलिए हो रहा है कि क्यूंकि बैंक अधिकारी एटियम को ठीक करने एक महीने बाद आए पहले क्यों नहीं आए